बताइए सब जो पंचायती चुनाव जो आने वाला है ये तो पाटी वाइस हो रहा है तो इस पे आपकी क्या रण निती रहेगे और आप कैसे इस पे बहुत रहें देखिए पूरे देश में जितने राज ये हैं सम्में पंचायती राज का चुनाओं दलगत अधार पे होता है और बिहार में इंडिये की सरकार है मानिये मुखमंत्री स्रीनितिस कुमार जी ने और इंडिये सरकार के वहुतेरे मानिये मंत्री गरों ने ये विचार व्यक्त किया है कि आने वाला जो बिहार में पंचायती राज चुनाओं वह दलगत अधार पर होगा दलगत अधार पे होने के पीछे रिजन है कि जो अभी समाज में भरष्ट अचार की जो बात होती है कि पंचायतों में जो विकास की कार्ज हो रही है उसकी गुडवाता नहीं है quality नहीं है quantity नहीं है इस सब पे लगाम लगाने के लिए party ने सरकार ने ये निड़े लिया है कि पंचायत का चुनाव जब दलगत अधार पे होगा जिसरफ पार्लियमेंट और एसेमली का चुनाव होता है बिभिन दल के नेता परचार करते हैं अपना सिमल देते हैं सिमल से जो एमपी बनकर जाते हैं एमेले बनकर जाते हैं वे उन पे अंकुस रहता है दल का सरकार का मुखमंत्री जी का लेकिन अभी जो इन्ड़िजवल जो पंचायत चुनाव होते आ रहे हैं बरतमान में भी जो पंचायत परतिदी है वे किसी दल से मंदे हुए नहीं है उन पे कोई लगाम नहीं है कोई सरकार का उंकुस नहीं है इस अधार पे पाटी ने निड़े लिया है कि गाव अस्तर पे संगठन को मजबूत करने के लिए और ग्राम सभा से जो लोग सभातक का बाचपेई जी ने जो सपना देखा था उ जिहार में जो चुना होगा वो दलगत अधार पर होगा और जनता दल उनाइटेड गोपाल गन जिले में 234 ग्राम पंचायत है 32 जिला परशद है 300 से ज़्यादा पंचाय समिती है तो पंचायत ही राजब्योस्था में जो ग्राम पंचायत का चुना होना है मुखिया का सर पंच का बीडी सी का जिला परशद का वार्ड का पंच का ये सभी अस्तरों पे जनता दल उनाइटेड अगामी 2021 में जो पंचायत का चुना होगा उस पे अपने दल से कनिडेट खड़ा करेगी और उसकी तयारी चल रही है सदस्ता अभियान अभी चल रहा है हम हर बुथ प पचीस किरिया सील मिंबर बनाने के लिए हमनों लगे है हर वार्ड में कम से कम पांच जो है किरिया सील मिंबर हो और उसके साथ साथ प्रात्मिक सदसों की संख्या ज्यादस ज्यादा हो गोपाल गंजीले में मेरा लक्ष पांच लाख प्रात्मिक सदस बनाने का है जीले की अबादी लगभग 30 लाख है लगभग 19 लाख मद दाता है ऐसे में हर पंचायत में हर बूथ पे हर वाड में जनता दर उनाइटेड मजगूती से सदस्ता अभियान को सक्रियक रूप से चला रही है और गोपाल गज में जिस तरह हम पार्लियमेंट का चुनावा भी जीते हैं लगभग 30 लाख ओड से पार्लियमेंट जीते हैं छोग विधान सभा में हमारा बढ़त मना है छोग विधान सभा समझीते हैं उसी तरह से आने वाला जो पंचायत का चुना होगा सभी पंचायतों में सभी जीला परसद सदस्चेत्रों में हमारा अपना जोएकी जनता दलि रियुका, एन्डिये का पंचायत का मुखिया होगा, सरपँच होगा, BTC होगा, जीला परसद होगा, वाड होगा और पंच होगा और उसके बाद फिर हम पंचायती राज ब्योस्था के तहद एक ससक्त गाधी जी का जो सपना था, उस सपना को हम सकार करेंगे और सोने की च करेंगे जी पे एल लोज हर कबर आपके